हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर मनोज कुमार सिंह स्वागत करता हूं Manoj IAS YouTube channel में। आज हम लोग चर्चा करेंगे जैन धर्म पर। जैन धर्म जैसा कि जानते हैं, जैन धर्म क्या है? बौद्ध धर्म के सापेक्ष एक धर्म आया जिसे जैन धर्म कहा गया और इसको ख्याति जो है प्राप्त होती है महात्मा महावीर स्वामी के शासन, महात्मा महावीर स्वामी के काल में प्राप्त होती है। बात करते हैं हम लोग आज जैन धर्म। जैन धर्म तीर्थकरों का परिचय। जैन धर्म में कुल 24 तीर्थकर हुए। जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए? 24 तीर्थकर हुए। 24 तीर्थकर जो हुए हैं, 24 तीर्थकरों में तीर्थकर जो हुए इनमें अंतिम थे महावीर स्वामी। महावीर स्वामी जो है इसमें अंतिम तीर्थकर थे और प्रत्येक तीर्थकों के कुछ न कुछ प्रतीक थे। तो अब बात करते हैं किस तीर्थकर के क्या प्रतीक थे। इसमें ऋषभ देव या इन्हीं का नाम आदिनाथ था, इनका वृषभ प्रतीक था। क्या था? वृषभ इसका प्रतीक था। अजीत नाथ इनका गज था। संभवनाथ का अश्व, अभिनंदन नाथ का कपि और सुमतिनाथ का क्रौच एक पक्षी होता है। पद्म प्रभु का पद्म था और सुपार्श्वनाथ का जो है स्वास्तिक चिन्ह, इस तरह का एक चिन्ह होता है, ये था स्वास्तिक चिन्ह। और चंद्र प्रभु का जो है चंद्रमा था और पुष्यदंत या संविधानाथ का जो है मकर था। मकर मीन्स होता है मछली, मछली की आकृति थी। शीतलनाथ का श्रीवत्सावस्था, श्रेयांसनाथ का गैंडा और वासुनाथ पूज्यनाथ का महिषी। महिषी मीन्स होता है भैंस।
विमलनाथ का वराह, वराह का अर्थ होता है सुअर, ये था। अनंतनाथ का स्वान, स्वान मीन्स होता है हंस और कुत्ता दोनों होते हैं। कुत्ता जो है हिंदू धर्म में इसका हिंदी में अर्थ कुत्ता होता है और स्वान अंग्रेजी में इसका अर्थ होता है हंस। तो आपको ध्यान देना है कुत्ता वाला था। और धर्मनाथ का जो है वज्र था और शांतिनाथ का हिरण, कुंथुनाथ का जो है अज माने बकरा होता है, अमरनाथ का जो है मछली, मल्लीनाथ का कलश, मनुसुव्रतनाथ का कुर्म, कुर्म माने कछुआ, नेमिनाथ का जो है नीलोत्पल और अरिष्ट नेमी का शंख, पार्श्वनाथ का सर्पफण और महावीर स्वामी का सिंह। ये अंतिम तीर्थकर थे महावीर स्वामी। आइए बौद्ध महात्मा बुद्ध के एक तरह से समकालीन ही थे और ये उनकी समकालीनता में ही जीवन जी रहे थे। ऋग्वेद में ऋषभ, ऋग्वेद में अगर बात करें तो ऋग्वेद में ऋषभदेव और अरिष्टनेमी की चर्चा है। ऋषभदेव का उल्लेख यजुर्वेद में भी है। मतलब अगर बात करें जैन, आपसे प्रश्न पूछता है जैन धर्म के किन ऋषियों का नाम ऋग्वेद में है, तो आप इनका नाम बेशक बता देंगे, क्योंकि आपको बता दें कि ऋषभदेव अरिष्टनेमी की चर्चा है और ऋषभदेव की चर्चा जो है यजुर्वेद के शासनकाल में भी, मतलब समय में भी रही। विष्णु पुराण व भागवत पुराण में ऋषभदेव को नारायण का अवतार माना गया है। विष्णु पुराण और उसमें ऋषभदेव को जो इसके प्रथम तीर्थकर थे, प्रथम तीर्थकर, उनको जो है भगवान विष्णु का अवतार माना गया है। बाईसवें तीर्थकर अरिष्टनेमी को वासुदेव कृष्ण का भाई बताया गया है। ऐसा माना जाता है कि अरिष्टनेमी जो है बलराम थे या ये भगवान श्री कृष्ण के भाई थे। आरंभिक प्रारंभिक आरंभिक जो है पंद्रह तीर्थकर मध्य गंगा घाटी के थे। आपको बता दें कि जैन धर्म के पंद्रह आरंभिक मतलब शुरू से लेकर अंत तक के पूरे के पूरे तीर्थकर जो है कहाँ के थे? मध्य गंगा घाटी के थे। चौबीस तीर्थकरों में से बीस की मृत्यु मृत्यु सम्मेद शिखर पर हुई थी। सम्मेद शिखर पर में चौबीस में से बीस की मृत्यु जो है सम्मेद शिखर पर हुई थी, केवल शेष ऐसे थे जिनकी मृत्यु कहीं बाहर हुई थी, जबकि ऋषभदेव का अंत कैलाश पर्वत पर हुआ था। पार्श्वनाथ तेईसवें तीर्थकर थे। इनके पिता का नाम, इनके पिता बनारस के इक्ष्वाकु वंशी राजा अश्वसेन थे और माता बामा और इनकी पत्नी का नाम प्रभावती था। ये पार्श्वनाथ जो महावीर से ठीक पहले अर्थात तेईसवें तीर्थकर थे, उनकी चर्चा इसमें हुई है। ये महावीर से 250 वर्ष पूर्व हुए थे। महावीर की बात करें तो जब महावीर का जन्म होता है उससे ये जो है 250 वर्ष पूर्व अपना जीवन व्यतीत कर चुके थे। 30 वर्ष की आयु में वैराग्य उत्पन्न हुआ। तिरासी दिन तक की तपस्या के बाद ज्ञान, जिसे ज्ञान को जैन धर्म में कैवल्य कहा गया। क्या कहा गया है? कैवल्य कहा गया है जैन धर्म में। जैन धर्म में ज्ञान को क्या कहा जाता है? ज्ञान को कैवल्य कहा जाता है कि प्राप्ति करते हैं। सम्मेद पर्वत पर हुई थी और इनको ज्ञान कहाँ से प्राप्त हुआ था? सम्मेद पर्वत पर हुआ था। अगले सत्तर वर्ष तक इन्होंने अपने धर्म का प्रचार किया। सौ वर्ष की अवस्था में सम्मेद शिखर पर पारसनाथ की पहाड़ी पर शरीर का त्याग कर दिया। संलेखना विधि द्वारा इन्होंने शरीर का त्याग कर दिया। इनके अनुयायियों ने के निर्ग्रंथ कहा गया। इनके जो अनुयायी थे इनको जो है निग्रंथ कहा गया है। श्रीलंका के शासक ने निर्ग्रंथों के लिए अनुराधापुर में एक निर्ग्रंथ संघ आश्रम बनवाया था। आपको बता दें, श्रीलंका का जो राजा था वह पार्श्वनाथ से इतना ज़्यादा प्रभावित था, उनके विचारों से इतना ज़्यादा प्रभावित था कि वो निश्चित रूप से जो है क्या करता है, निग्रंथनाथ के बारे में अनुराधापुर में क्या करता है, एक उपवन बनवाता है। और यह उपवन जो है कहाँ पर था? श्रीलंका में था। कहाँ पर था? श्रीलंका में था और उस स्थान का नाम था अनुराधापुर। बाद में जब महेंद्र और संघमित्रा ये किसके द्वारा भेजे गए थे? सम्राट अशोक के द्वारा भेजे गए थे। सम्राट अशोक, सम्राट अशोक के पुत्र थे और पुत्री थे। ये जो है महेंद्र और संघमित्रा, इनको भेजा गया था वहां पर। और ये जो है पार्श्वनाथ द्वारा प्रचारित निर्ग्रंथ संघ को देखा था। पार्श्वनाथ ने चार व्रतों की चर्चा की है और चार व्रत जो इनके द्वारा बताए गए वो कौन-कौन से हैं? सत्य है, अहिंसा है, अस्तेय है और अपरिग्रह है।
पार्श्वनाथ ने स्त्रियों को, पार्श्वनाथ ने अगर बात करें पार्श्वनाथ की, तो पार्श्वनाथ ने स्त्री को भी भिक्षु बनाने की इजाजत दी थी। इनका कहना था पार्श्वनाथ जो है स्त्रियों को भी क्या करते थे, इजाजत देते थे। किसके लिए? भिक्षु बनने के लिए। महावीर के पिता संभवतः पार्श्वनाथ के अनुयायी थे। अगर बात करें महावीर के पिता की तो पार्श्वनाथ के क्या थे? अनुयायी थे। पार्श्वनाथ ने अपने अनुयायियों को वस्त्र पहनने की इजाजत दी थी। कल्प सूत्र के अनुसार महावीर ने पार्श्वनाथ पार्श्व को परिसुदानीय परम पुरुष कहा है, परम पुरुष कहा है। अब हम लोग बात करते हैं महावीर की, महावीर स्वामी की बात करते हैं जो इसके जैन धर्म के अंतिम तीर्थकर थे, इनके बारे में बात करते हैं। तो पार्ट ये जो महावीर स्वामी थे, महावीर स्वामी का जन्म 540 ईसा पूर्व में हुआ था और चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हुई थी। बात करें महावीर स्वामी का जन्म वैशाली के निकट कुंडल ग्राम में हुआ था। कुंडग्राम के ज्योतिषियों के अनुसार महावीर के लिए चक्रवर्ती राजा या महान सन्यासी बनने की भविष्यवाणी की गई थी। जिस प्रकार से महात्मा बुद्ध के बारे में कहा गया था, या तो यह व्यक्ति जो है बहुत बड़ा सन्यासी बनेगा या तो क्या बनेगा, बहुत बड़ा सम्राट बनेगा, यह चर्चा की गई थी। वही भविष्यवाणी, वही सेम टू सेम भविष्यवाणी की गई थी महात्मा बुद्ध के बारे में। महात्मा बुद्ध के पिता का नाम सिद्धार्थ था। ये याज्ञिक क्षत्रियों के संघ के प्रधान थे। माता जो है त्रिशला थी। आपको बता दें महावीर के पिता का नाम सिद्धार्थ, जो कि याज्ञिक कुल के जो है क्या थे, क्षत्रिय, क्षत्रियों के प्रधान थे। माता इनकी त्रिशला थी और त्रिशला जो है इसे विदेह दत्ता भी कहा गया है। वैशाली के लिच्छवी कुल के प्रमुख चेटक की बहन थी। यह प्रश्न जो है एक दो बार यूपीएससी में पूछ चुका है। जैन परंपरा के अनुसार वे पहले ऋषभ दत्त नामक ब्राह्मण की पत्नी देवनंदा के गर्भ में आए थे। इंद्र ने उन्हें त्रिशला के गर्भ में डाल दिया, क्योंकि सारे तीर्थकर क्षत्रिय थे। पत्नी यशोदा कुंडलीय गोत्र की कन्या थी। पुत्री का नाम अयोध्या था। महावीर की पुत्री का नाम अयोध्या या प्रियदर्शना भी कहा गया। इनके दामाद का नाम जमाली था। महावीर का पहला शिष्य जो है जमाली था। महावीर के कैवल्य प्राप्त के चौदहवें वर्ष उसने विद्रोह किया था तथा एक अलग संप्रदाय बहुतरत्वाद चलाया।
दो वर्ष बाद तीस गुप्त ने भी विद्रोह किया। बड़े भाई नंदीवर्धन इनकी आज्ञा से तीर्थ वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया था। महावीर ने अपने भाई नंदीवर्धन की आज्ञा से तीस वर्ष बाद इन्होंने संन्यास ग्रहण कर लिया था। कितने वर्ष बाद? तीस वर्ष बाद इन्होंने ग्रहण मतलब संन्यास ग्रहण कर लिया था। तपस्या, तपश्चर्या क्या थी? आचारांग सूत्र के अनुसार तेरह महीने के बाद वस्त्र त्याग कर दिया। वे वैशाली वैशाली जो कि बिहार में थी, वैशाली कहाँ थी? बिहार में थी। वैशाली होते हुए नालंदा गए, जहाँ मक्खली गोसाल उन्हें उनसे मिला तथा उनकी उनका शिष्य बन गया। किंतु छह वर्ष बाद साथ छोड़ दिया और बारह वर्ष की कठोर तपस्या के बाद जिड़भिक ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर एक साल वृक्ष के नीचे उन्हें कैवल्य ज्ञान प्राप्त हुआ। इसके बाद वे केवलीन कहलाए। आचारांग सूत्र एवं कल्पसूत्र में उनके कठोर तपश्चर्या एवं कायाक्लेश का वर्णन किया गया है। तो महावीर स्वामी के बारे में कहा जाता है, इन्हें ज्ञान जो है साल वृक्ष के नीचे मिला था। कहाँ प्राप्त हुआ था? साल वृक्ष के नीचे, साल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था। और कहाँ प्राप्त हुआ था? ऋजुपालिका नदी के किनारे। किसके? ऋजुपालिका, ऋजुपालिका नदी के किनारे इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था। महावीर की अन्य उपाधियां, जिन माने विजेता, महात्मा बुद्ध को, महावीर स्वामी को, महावीर की अन्य उपाधियां जो थी इन्हें जिन कहा गया। समस्त इंद्रियों को जीतने के कारण महावीर जीन कहलाए। महावीर क्या कहलाए? जीन कहलाए। महावीर अपनी साधना में पराक्रम दिखाने के कारण महावीर इन्हें कब कहा गया? इन्होंने अपनी परिक्रम, अपनी तपस्या के दौरान क्या दिखाया? बहुत ही साहस दिखाया, जिसके कारण इन्हें क्या कहा गया? क्या कहा गया है? महावीर कहा गया। अब बंधन रहित होने के कारण इनको क्या कहा गया है? निर्ग्रंथ कहा गया है। आहार इनको योग्य कहा गया है कि हर सब मतलब हर चीजों से योग्य थे। चार सौ तिरसठ ईसा पूर्व, चार सौ तिरसठ ईसा पूर्व बहत्तर वर्ष की आयु में राजा हस्तिपाल के यहाँ पावापुरी नामक स्थान पर इन्होंने शरीर का त्याग कर दिया। महावीर ने वहां पर शरीर का त्याग कर दिया।
धर्म प्रचार। कैवल्य प्राप्त के बाद तीस वर्षों तक समाज में अपने ज्ञान का प्रकाश फैलाया। महावीर भी युद्ध के समान आठ महीने धर्म प्रचार करते, जबकि वर्षा ऋतु में चार महीने विभिन्न नगरों में विश्राम करते थे। जैन ग्रंथों के अनुसार महावीर ने चंपा, वैशाली, राजगृह, नालंदा, श्रावस्ती, कौशाम्बी, अंग, बंग, मगध, विदेह, काशी, कोसल, वत्स, अवंत, पंचाल, सिंधु, सौवीर आदि <coughs> प्रदेशों में अपने मत का प्रचार किया। महावीर के शिष्यों की बात करें तो महावीर के शिष्यों में राज परिवार से संबद्ध जो व्यक्ति थे, राजा के घर से जो जुड़े हुए थे, उसमें कौन कौन थे? उत्तराध्ययन सूत्र के अनुसार एक सूत्र है जैन धर्म में, उत्तराध्ययन सूत्र के अनुसार श्रोणिक बिंबिसार उनका भक्त था। ओबाध्य सूत्र अजातशत्रु को महावीर का भक्त बताता है। महावीर अजातशत्रु के संबंधी थे। वैशाली के लिच्छवी सरदार चेटक भी जैन प्रचार में योगदान दिया था। अवंती का प्रद्योत भी महावीर का भक्त था। कौशाम्बी की रानी मृगावती भी जैन थी। यहाँ के राजा शतानिक के पुत्र उदयन ने भी दीक्षा ली थी। सिंधु सौवीर के राजा उदयन भी जैन धर्म मानते थे। चंपा का शासक दधिवाहन उनका भक्त था, उस जिसकी पुत्री चंदना उनकी प्रथम भिक्षुणी बनी थी। अन्य शिष्यों की बात करें जो राजा परिवार से नहीं थे बल्कि सामान्य परिवार से थे, कैवल्य प्राप्त के पश्चात राजगृह में मेध कुमार को दीक्षा दी। दिगंबर मान्यता के अनुसार उनका प्रथम उपदेश राजगृह के वितुलाचल पर्वत पर हुआ था। राजगृह में उपाली नामक गृहस्थ उनका शिष्य बना। कुंडग्राम में ब्राह्मण ऋषभदत्त एवं दे, देवनंदा तथा पुत्री प्रियदर्शना व जबाली दामाद ने दीक्षा ली थी। प्रमुख शिष्यों की बात करें, महावीर के ग्यारह प्रधान शिष्य गणधर कहलाए। महावीर के जो ग्यारह शिष्य थे उन्हें क्या कहा गया है? गणधर कहा गया है। कल्पसूत्र में इनके नाम दिए गए हैं। इंद्रभूत, इनके जो नाम कल्पसूत्र में दिए गए वो इस प्रकार हैं। इंद्रभूत, अग्निभूत, वायुभूत, ये तीनों भाई थे। व्यक्त, सुधर्मन, मंडित, मौर्यपुत्र, अंकपित, अचल भराता, मेतार्य तथा प्रभास, इंद्रभूति तथा सुधर्मन को छोड़कर सभी गणधरों की मृत्यु महावीर के जीवन काल में ही हो गई थी। महावीर के मरणोपरांत सुधर्मन जैन संघ के अध्यक्ष बने। सुधर्मन जो है जैन धर्म के अध्यक्ष बनते हैं। अपने शिष्य जम्बू को संघ का संचालन सौंप कर मोक्ष ग्रहण कर लिया। जम्बू अंतिम केवलीन थे, उनके पश्चात कैवलन को मार्ग बंद हो गए थे। ऐसा माना जाता है कैवल के मार्ग हमेशा हमेशा के लिए अब बंद कर दिए गए हैं जम्बू के बाद। अंतिम नंद राजा के समय संभूति विजय तथा भद्रबाहु अध्यक्ष थे। दोनों महावीर द्वारा प्रदत्त चौदह पूर्वों प्राचीनतम जैन ग्रंथों को जानने वाले अंतिम व्यक्ति थे। संभूति विजय का शिष्य स्थल स्थूल भद्र था। भद्रबाहु के नेतृत्व में अकाल के समय कुछ भिक्षु कर्नाटक चले गए। जो भद्रबाहु था यह चंद्रगुप्त मौर्य को भी अपने साथ ले जाकर कर्नाटक गया था। चंद्र कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में ही चंद्रगुप्त ने संलेखना विधि द्वारा अपने अपने को मौत के घाट उतार दिया था। इससे जैन धर्म के मतभेद बढ़े। स्थूलभद्र के नेतृत्व में श्वेतांबर इनके संतों को यति साधु आचार्य कहा गया है तथा भद्रबाहु के नेतृत्व दिगंबर संप्रदाय इनके संतों को क्षुल्लक ऐलक निर्ग्रंथ कहा गया है। संघ संघ को जैन धर्म में वसदि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वसदि कहा जाता है। जैन संघ के सदस्य चार भागों में विभाजित थे, भिक्षु, भिक्षुणी, श्रावक। इनमें चार भागों में जो विभाजित थे इनके थे भिक्षु, भिक्षुणी, श्रावक, श्रवकी। इनके इनमें से प्रथम दो सन्यासी का जीवन व्यतीत करते थे, जबकि अंतिम दो गृहस्थ। पांचवी सदी में कर्नाटक में स्थापित मठों को वसदि कहते हैं। जैन भिक्षु का अश्वारोही क्रम है। अवरोही क्रम क्या है? तीर्थकर, आचार्य, उपाध्याय, साधु। जैन धर्म का सिद्धांत और ज्ञान तत्व बात करते हैं। जैन धर्म का सिद्धांत के बारे में जान ध्यान देते। समस्त विश्व जीव तथा अजीव नामक दो नित्य तथा स्वतंत्र तत्वों से मिलकर बना है। जैन धर्म की यह मान्यता है कि समस्त विश्व के प्रत्येक कण जीव तथा अजीव से मिलकर बने हैं। जैविक तथा अजैविक की कल्पना सबसे पहले जैन धर्म में मिल रही है।
इसी आधार पर जैन दर्शन सांख्य दर्शन के सबसे करीब है। जीव अचेतन तत्व है, जबकि अजीव अचेतन जड़ तत्व है। आजीव का विभाजन पांच भागों में हुआ है। पुद्गल, काल, आकाश, धर्म, अधर्म। यहाँ धर्म तथा अधर्म गति तथा अगति का सूचक हैं। पुद्गल से तात्पर्य उस तत्व से है जिसका संयोग तथा विभाजन किया जा सके। इसके सबसे, इसका सबसे छोटा भाग अणु कहलाता है। अणुओं में जीव निवास करते हैं। समस्त भौतिक पदार्थ अणुओं के ही योग से, संयोग से निर्मित होता है। पुद्गल का अर्थ है कर्म, स्पर्श, रस, गंध तथा वर्ण। ये सभी पुद्गल के अणु हैं, गुण हैं। जैन धर्म के अनुसार सृष्टि कुछ शाश्वत कानूनों के द्वारा परिचालित होती है। इस शाश्वत विश्व में अनेक चक्र होते हैं। उत्थान काल को उह सर्पिणी और पतन काल को अवसर्पिणी कहते हैं। प्रत्येक चक्र में सलाका पुरुष, चौदह तीर्थकर, चक्र, चक्रवर्ती शासक, बलदेव, वासुदेव और प्रतिवासुदेव होते हैं। जैन धर्म के उद्देश्य क्या थे? जैन धर्म का चरम लक्ष्य निर्वाण है। यह सत्कर्म एवं सन्मार्ग से ही संभव है। जैन धर्म यह कहता है कि हमारे, हमारा मुख्य उद्देश्य क्या है? निर्वाण की प्राप्ति है। यह सत्कर्म एवं सन्मार्ग से ही संभव होता है। किससे संभव होता है? सन्मार्ग से संभव होता है। भौतिक तत्वों के विनाश और कर्मफल से ही मुक्ति ही जीवन को निर्माण की ओर प्रेरित करती है। जैन धर्म के सिद्धांतों में निर्वृत्ति का मार्ग है। जैन धर्म के सिद्धांतों में निर्वृत्ति का मार्ग है। प्रधान स्थान था जिसके माध्यम से व्यक्ति जगत के नाना प्रकार के व्याधियों और तृष्णाओं से विमुक्त हो जाता है। जैन ज्ञान तत्व के अंतर्गत कर्म का सिद्धांत महत्वपूर्ण है। सत और असत कर्म से से ही बंधन और मुक्ति होती है। पाप और पुण्य मनुष्य के कर्मों से होते हैं, ईश्वर से नहीं। यानी ईश्वर को न मानकर मनुष्य के कर्म को प्रधानता दी गई है। प्रायः आठ कर्मों के कारण जीव आबाध्य रहता है। ये कर्म है ज्ञानावरण, ज्ञान का आवरण। ज्ञानावरण का मतलब होता है ज्ञान का आवरण, दर्शनावरण, वेदना, मोह और आयु कर्म, नाम कर्म, गोत्र कर्म, अंतराय कर्म। जब आत्मा में यह कर्म धूल मिल जाते हैं तो आत्मा में एक प्रकार का रंग उत्पन्न करता है। इस रंग को लेस्य कहा जाता है। जो छह हैं, काला, नीला, धूसर, पीला, लाल, सफेद, मतलब इंद्रधनुष जैसी कल्पनाओं को इसमें आकार दिया गया है। किसी भी व्यक्ति का लेस्य उसके चरित्र का सूचक है। उनमें से पहले तीन रंग का संबंध बुरे चरित्र तथा अंतिम तीन का संबंध अच्छे चरित्र से है। निर्वाण ही मोक्ष है, जो कर्म फल के की ही, आ, कर्म फल ही समाप्ति से ही संभव है। जैन धर्म में भी वेदांत के ही समान अज्ञान को बंधन का कारण माना गया है। इसके कारण कर्म जीव की ओर आकर्षित होने लगता है। इससे आश्राव कहते हैं। कर्म का जीवन के साथ संयुक्त हो जाना बंधन है। कर्म का जो है जीव के साथ संयुक्त हो जाना बंधन कहा जाता है। महामोक्ष, महावीर मोक्ष की बात करें, मोक्ष के लिए महावीर में तीन साधन अवश्य बताए हैं, जिसे त्रिरत्न कहा गया। जैन धर्म में त्रिरत्न की कल्पना देखने को मिलती है। किसकी कल्पना मिलती है? त्रिरत्न की कल्पना मिलती है। त्रिरत्न क्या क्या है बौद्ध धर्म में? सम्यक दर्शन। सम्यक दर्शन, सभी वस्तुओं को समान रूप से देखना ही सम्यक दर्शन है। जैन तीर्थकरों एवं उनके उपदेशों में दृढ़ विश्वास सम्यक दर्शन या श्रद्धा है। सम्यक दर्शन क्या है? जैन तीर्थकरों एवं उनके उपदेशों में दृढ़ विश्वास, बहुत ज्यादा विश्वास करना ही क्या है? सम्यक दर्शन। मतलब सभी वस्तुओं को ज्ञान चक्षु से देखना, मतलब जैन धर्म के ज्ञान चक्षु से देखना ही क्या है? सम्यक दर्शन है। इसके आठ अंग बताए गए हैं। सम्यक दर्शन के कितने अंग बताए गए हैं? आठ अंग बताए गए हैं। निसंकित, निष्कांक्षित, निर्वाचिक, अमूढ़ दृष्टि, उपगुहन, स्थितिकरण और वात्सल्य प्रभावना। इसके लिए तीन प्रकार की अज्ञानता से दूर रहने के लिए कहा गया है। लोकमूढ़, देवमूढ़ और पाषाण गूढ़ जैन धर्म में तत्व ज्ञान को पृथक पृथक दृष्टिकोण से देखा जाता है, क्योंकि प्रत्येक काल में या प्रत्येक दशा में जीव का ज्ञान एक ही एक नहीं हो सकता, वह भिन्न भिन्न होता है। जैन धर्म में इस दर्शन को स्यादवाद कहा गया है। स्यादवाद या अनेकांतवाद, सप्त भंगी न्याय की चर्चा की गई। आपको बता दें, स्यादवाद में सप्तभंगी न्याय की चर्चा की गई है और इसी को क्या कहा जाता है? अनेकांतवाद कहा गया है। जो ज्ञान की सापेक्षता का सिद्धांत है, यानी सांसारिक वस्तुओं के विषय में हमारे सभी निर्णय सापेक्ष तथा सीमित होते हैं। इस संसार का कोई भी पदार्थ नष्ट नहीं होता, सभी पदार्थ शाश्वत हैं। नष्ट प्रतीत होने का कारण यह है कि कभी-कभी उनके रूप परिवर्तित हो जाते हैं, किंतु उनका मूलतः विनाश नहीं होता। विनाश केवल परिवर्तन है। जैन सिद्धांत स्यादवाद के सात निर्दिष्ट हैं। सात निर्दिष्ट हैं। पहला है, दूसरा नहीं है, तीसरा है और नहीं है, चौथा कहा नहीं जा सकता, पांचवा है किंतु कहा नहीं जा सकता, छठा नहीं है और कहा नहीं जा सकता, सातवां है नहीं है और कहा नहीं जा सकता। सम्यक ज्ञान जैन धर्म एवं उसके सिद्धांत का ज्ञान है। इसके पांच प्रकार बताए गए हैं। सम्यक ज्ञान के पांच प्रकार बताए गए हैं। वो पांच प्रकार क्या हैं, पहले आप उसको समझ लीजिए। मुक्ति इंद्रियों द्वारा प्राप्त ज्ञान है। श्रुति सुनकर प्राप्त किया गया ज्ञान है। अवधि दिव्य अथवा अलौकिक ज्ञान। मनः पर्याय अन्य व्यक्तियों की मन की बातें जान लेने का ज्ञान। कैवल्य पूर्ण ज्ञान जो केवल तीर्थकरों को प्राप्त होते हैं। सम्यक चरित्र, इसके बाद इसका दूसरा भेद है सम्यक चरित्र। अब सम्यक चरित्र क्या होता है? जो कुछ भी जाना जा चुका है और सही माना जा चुका है उसे कार्य रूप में परिणित करना ही सम्यक चरित्र है। इसके अंतर्गत भिक्षुओं के लिए पांच महाव्रत तथा गृहस्थों के लिए पांच अणुव्रत बताए गए हैं। पांच महाव्रत क्या क्या हैं? अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य भी इसका जो है बहुत बड़ा गुण पाया गया है।
अहिंसा सभी प्रकार के हिंसा के पालन पर बल दिया गया है। अहिंसा के पालन के लिए पांच आचारों का निर्देश दिया गया है। ईर्ष्या समिति, ऐषणा समिति, आदान निरपेक्ष समिति और व्युत्सर्ग समिति। सत्य, सदैव सत्य बोलने पर जोर दिया गया है। अस्तेय चोरी नहीं करना, अपरिग्रह किसी प्रकार की संपत्ति न करने पर जोर दिया गया है, क्योंकि संपत्ति से मोह या आसक्ति उत्पन्न होता है। ब्रह्मचर्य इसे महावीर ने जोड़ा था। ब्रह्मचर्य को किसने जोड़ा था? महावीर स्वामी ने इसको जोड़ा था। अणुव्रत क्या है, अणुव्रत का सिद्धांत क्या है, अब उसको समझ लीजिए। अणुव्रत का सिद्धांत, अणुव्रत गृहस्थ जीवन, गृहस्थ जीवन के संबंध में इनके अतिवादिता एवं कठोरता का भाव था। अणुव्रत के पालन के चार आधार दर्शित किए गए हैं: मैत्री, प्रमोद, कारुण्य और माध्यम। पंच महाव्रत और अणुव्रत में मांस, मदिरा, शहद के सेवन पर प्रतिबंध लगाकर आठ मूल गुण निर्देशित किए गए हैं। आचरण के लिए सात सील व्रत भी वांछनीय माना गया है। दिग्व्रत, देवव्रत, दंडव्रत, साम, सामयिक प्रोष, तोपवास, उपभोग, प्रतिभोग, परिणाम, अतिथि संविभाग। उपनिषद के विपरीत जैन धर्म की मान्यता है कि आत्मा की सद्धि लंबे समय तक उपवास, अहिंसा और आत्मा की शुद्धि जो है लंबे समय तक उपवास, अहिंसा और इंद्रिय निग्रह द्वारा संभव है। हिंदू धर्म बुद्ध धर्म के विपरीत जैन धर्म में सिर्फ संघ के सदस्यों के लिए कैवल्य का विधान है, सामान्य गृहस्थों के लिए नहीं। जैन सिद्धांत के अंतर्गत धर्म के दस लक्षण बताए गए हैं। धर्म के दस लक्षण बताए गए हैं। उत्तम क्षमा, उत्तम मार्दव, उत्तम आर्जव, उत्तम शौच, सत्य, उत्तम संयम, उत्तम तप, उत्तम त्याग, उत्तम अकिंचन और उत्तम ब्रह्मचर्य। जैन धर्म में अधिक आराम और सुखी जीवन बिताने को अनुचित बताया गया है। अतः जैन सिद्धांत 22 परि, परिवह कड़ाई को सहन करने का निर्देश देता है। क्षुत, पिपासा, शीत, उष्ण, दंश मशक और नाग्यन्य, अरति, स्त्रीचर्या, निषधा, शया आग्रोश, बध, चायना, अलाभ, रोग, तृण स्पर्श, मल, सत्कार, पुरस्कार, प्रज्ञा, अज्ञान और आदर्शन। जैन धर्म में जैन धर्म में सत्कर्म के लिए 18 पापों से मुक्त होना आवश्यक बताया गया है। ये आठ, अठारह पाप कौन कौन से हैं जैन धर्म में? जैन धर्म में जो 18 पापों की चर्चा की गई है वह किया गया है प्राणपति, प्राणातिपात, झूठ, चोरी, मैथुन, द्रव्य मूर्छा, गोध, मान, माया, लोभ, राग, द्वेष, कलह, दोषारोपण, चुगली, असंयम में रति और असंयम में रति और संयम में अरति पर परिवाद, माया, भृषा, मिथ्या दर्शन रूपी शल्य, इन पापों से मुक्त होने पर जीव समभाव में आ, आता है तथा निर्वाण मार्ग की ओर अग्रसर होता है। आचारांग सूत्र में जैन साधुओं के लिए कठोर नियम बताए गए हैं। आचारांग सूत्र में जैन साधुओं के लिए कठोर नियम बताए गए हैं। त्रिरत्नों का अनुसरण करने से कर्मों का जीव की ओर बहाव रुक जाता है, जिसे संवर कहते हैं। इसके बाद पहले से जीव में व्याप्त कर्म समाप्त होने लगते हैं। इस अवस्था को निर्जरा कहा गया है। जब जीव से कर्म का अवशेष बिल्कुल समाप्त हो जाता है तब वह मोक्ष की प्राप्ति कर लेता है। महावीर ने मोक्ष के लिए कठोर तपश्चर्या एवं कायाक्लेश पर बल दिया है। मोक्ष के पश्चात जीव आवागमन के चक्र से छुटकारा पा जाता है तथा वह अनंत चतुष्टय, अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत वीर्य तथा अनंत सुख की प्राप्ति कर लेता है। लेकिन जैन दर्शन, जैन धर्म में सर्वोच्च अवस्था की प्राप्ति सिर्फ भिक्षुओं को ही हो सकती है, अणुव्रतियों को नहीं। अणुव्रतियों मीन्स होता है गृहस्थ, गृहस्थों को यह नहीं प्राप्त होता बल्कि सभी को प्राप्त हो जाता है।
बुद्ध के समान महावीर ने भी, महात्मा बुद्ध के समान महावीर ने भी वेदों को अपौरुषेय को स्वीकार नहीं किया। आपको बता दें, जैसे जिस प्रकार से महावीर ने वेदों की अपौरुषता, अपौरुषता को अस्वीकार कर दिया, उसी तरह से महा, महावीर ने भी उसको अस्वीकार कर दिया था। जैन धर्म जाति व्यवस्था पर बहुत कठोर आक्रमण नहीं करता है। इस तरह दास व्यवस्था पर भी आक्रमण नहीं, किंतु दासों के प्रति नरम व्यवहार अपनाने का आग्रह जैन धर्म में किया गया है। कैवल्य की प्राप्ति सभी जातियों के व्यक्ति, सभी जातियों के व्यक्ति कर सकते थे। महावीर के अनुसार मनुष्य के तीन प्रकार हैं। अव्रती, सांसारिक मोहमाया में पूर्णतः लिप्त रहने वाले व्यक्ति को अव्रती कहा गया है। अणुव्रती आशिक रूप से दुष्कर्मों से अलग रहने वाले व्यक्ति को कहा गया है। सर्वव्रती जो पूर्णतः अनासक्त भाव से रहते हुए सच्चरित्रता और सत्य कर्म का अनुपालन करता है। ये दोनों जो है मनुष्य के तीन रूप महावीर द्वारा बताए गए हैं। जैन धर्म के सम्मेलन, जैन धर्म के सम्मेलनों की बात करते हैं। जैन आगमों को सुव्यवस्थित करने के लिए जैन श्रमणों ने तीन सम्मेलन बुलाए हैं। प्रथम सम्मेलन स्थान पाटलिपुत्र में, समय चतुर्सदी ईसा पूर्व में, अध्यक्ष स्थूलभद्र था इसका। इसमें अंगों का संकलन किया गया है। इसे पाटलिपुत्र वाचन के नाम से भी जाना जाता है। यह इसका प्रथम सम्मेलन था। इस सम्मेलन में भद्रबाहु के अनुयायियों ने भाग नहीं लिया। यहाँ जैन धर्म का विभाजन श्वेतांबर व दिगंबर में हो गया। आपको बता दें, पाटलिपुत्र में ही श्वेतांबर और दिगंबर दो भेद बन गए। किसके? जैन धर्म के। जैन धर्म के दो भेद बन गए, दो भेद बन गए किसके? जैन धर्म के। द्वितीय सम्मेलन जो है इसका स्थान मथुरा में था। समय चौथी शताब्दी में। अध्यक्ष इसका कौन था? आर्य संकंदिल था। और यह श्वेतांबर भिक्षुओं की सभा थी। इसे मथुरा वाचन के नाम से जाना जाता। प्रथम को क्या कहा गया है? पाटलिपुत्र वाचन, और दूसरे को कहा गया मथुरा वाचन। तीसरा जो है सम्मेलन, तृतीय सम्मेलन जो इसका हुआ था जैन धर्म का, वह बल्लभी में हुआ था। समय इसका 512 ईसा पूर्व था। इसकी अध्यक्षता श्वेतांबर आचार्य देवर्धि क्षमा क्षमाश्रमण ने की थी। इसमें सभी आगम साहित्य को लिपिबद्ध किया गया है। वे 12 अंग हैं वे, और दृष्टिवाद को नष्ट मान लिया गया है।
इसके बाद बात करेंगे जैन धर्म के संप्रदाय। जैन धर्म के संप्रदाय को आगे हम पढ़ेंगे कौन-कौन से जैन धर्म संप्रदाय हैं और इन संप्रदायों के विषय में क्या-क्या जानकारी प्राप्त होती है और इनसे किस किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं, इसकी चर्चा हम आगे करेंगे। फिर इसके जस्ट समाप्त होते ही इस पर हम करेंगे अभ्यास प्रश्न पर चर्चा करेंगे। और दोस्तों आप लोगों से लेते हैं विदा और फिर मिलेंगे अगली क्लास में और उसमें जैन धर्म के प्रमुख संप्रदायों की चर्चा करेंगे। इससे प्रश्न आता है और बात और इसके हमारे साथ बने रहने के लिए आप क्या करें, Manoj IAS यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे साथ बने रहें। जय हिंद दोस्तों।